वेलकम टू दीफ्स बलाक दोस्तों आज वैसिती स्कूल तो छुट्ती है लेकिन मुझे बहुत सारा काम है कुछ काम वालों को मैंने हैं घर में काम बन रहा मैं और स्कूल में بिल्डिंग का काम है इसको मैंने कुछ लेबस को बनाया है सुबह उठकर दोस्तों मैंने फिर निम्बू पानी एक ग्लास करम पानी में एक चमज हनी मिना लिए और एक निम्बू का निचोड़कर निम्बू का रस लेकर मैंने पी लिया ताकि दिन भर मुझे चुश्ति फुर्ति मिले और लिवर बगेरा डिटॉक्सिफाइए हो मैं चत पर थोड़ा गया था कुछ देखने के लिए फिर आके देखता हूँ चिंटी मिन्टी दोनों प्रेयर पे लगे हूए सुबह उटकर हाथ मुध होकर फिर पाने पीकर यह प्रासना करने बैटे हैं यह एक करिवाज है हमारे करका हम सभी सुबह अगवान जी के चरणों में प्रासना करते हैं तो बच्चों में भी आतर डालना बहुत जरूरी है उसका बाद मैं कीचन पे चला गया दोस्तों देखते हैं यहां नास्ते का प्रोग्रम हो रहा है और आज एक नया आइटेम दोस्तों में उस दिन गवाटी जब गया था बच्चों के लिए ले ले गया था आज इसका मतलब इस्तमाल करना है इतने दिन से चुट्टी नहीं चले गए सभी मील कर जो चीज था उसको मैंने फिर कैरी करके मैं चत पे गया देखके आया फिर आकर नीचे यह जो समान था उसको लेके चला गया दोस्तों यह देखिए अभी सारे प्रेपरेशन चल रही है जाड़ो कुछ हो रहा है यह क्लीन कर रहा गया है ताकि यहां हम उस चीज को रख सकें थोड़ा साफ सफाई कर लिए थोड़ी देर बाद यह जो चीज मैं लाया था इसको अनफोल्ड करेंगे दोस्तों हाँ यह पंप का सिस्टम है और यह है दोस्तों प्लास्टिक का बत टाप बोल सकते हैं तो यह बहुत दिनों से बच्चों का चाह था तो हमने इसको यह हवा भरा फिर मोटर से पानी इसमें डाली और यहाँ अभी वाटर गेम हमल करने वाले हैं तो बच्चों के लिए बहुत ही शौक की चीज है इसको मिलते ही दोनों बहुत खुशते यहां नहाएंगे आम तोर पे सुबह नहाना इनको अच्छा नहीं लग तो बच्चों के लिए लेकर आया था आज पहले बार इसको इसको इस्तमाल कर रहे हैं हवा भरने भी बहुत समय लग जाता है क्योंकि हाथ से वह जो पंप है उसको चलाना पड़ता है फिर लगबग यहां कम से कम 700-800 लिटर पानी भरने पड़ती है लेकिन इतना समय भी न दूसरी पानी छपा कर रही है तो बच्चों के लिए यह जो चीज है इनका हॉबी का एक पार्ट होता है और लर्णिंग भी से बहुत होता है खेर जो भी हो अभी नहां दोने के बाद यहां से फिर अभी जाना है बाकिस सारा काम है तो मैंने देखा कि दोनों बाहर निकल और पुछा सरीर को पोँच कर फिर वो कपड़ा सुखा रही है बेटी यहां धूप बहुत सुबह सुबह ही कडाके की धूप लग रही है अभी यह कपड़ा वगरा सुखा की यह लोग तो चले जाएंगे लेकिन मेरा तो काम रहेगा अभी क्योंकि यह जो बाट टब मैंन उसको समाल कर रख दिया ताकि कल पर सो जब भी जुरुरत पड़े मचट पे आकर इसको यूज़ कर सके फिर दोस्तों मैंने भी उसी चांस में यह नहाल लिया और फिर मैं नीचे चला गया दोस्तों अभी बाकी सारा काम करना है नहां दो के पुछा वज़ा लगा के तब तक मैं देखता हूँ कि हमारे वेल्डी में काम करने वाले जो वकस थे वह चले आ गया आज पैंटिंग का भी काम है और राजमिस्त्री का भी काम है प्लमर भी आया है कितना जल्दी हो सके हम नीचे से उपर सिफ्ट होने वाले हैं इसलिए सब को काम पे लगा दिया है प्लमर भी आज आया है जो बात्रूम का फिटिंग्स करने के लिए पैंटर भी आके पैंट कर रहे हैं तो काम चल रहा है कुछ दिर में रहूंगा उसके बाद मुझे स्कूल के लिए निकल गया है आज बच्चे जो फ्रेश्मन का जो प्रोग्रम है उसका प्रेफ्रेश्मन के लिए आएंगे बड़े बच्चे होंगे अकले नहीं चोड़ा जा सकता और उनको हेल्प की जरूरत भी हो सकती है इसलिए दोस्तों में खाना भी न खाके फिर मैं में निकल आया गयाना मकाड़ेमी मेरा जी स्कूल है एक वाटर है जैसे मैं अंदर घुसा तो देखा दो बच्ची आ निकल रही है मैंने उन से पूछा कि बाके बच्चे कहां है तो उन्होंने बताया कि नहीं उपर काम कर रहे हैं फिर दीरे से मैं गाड़ी पार करने के बाद फिर उपर क्यों चला गया देखता हूं कि सारे बच्चे आए हुए और काम पे लगे हुए कि इनका स्टेज प्रपरेशन हो र बाकी तो आके टाइम पास ही करते हैं यह जो उमर है उसका एक अलग सा मज़ा है दोस्तों मैं चला गया देखता हूं सिलिंग का काम हो रहा है बहुत दिने के बाद मैंने बहुत मतलब मजदूर को बुलाया था करने के लिए कोई आते नहीं तो आज हमारे पुलक और अनिर तो मैं अपने चेर पर बैठ गया और कॉपी को वेरिविकेशन था मास्टर कॉपी वेरिविकेशन था तो उसको मैं करने लगा बीच बीच में मुझे उठके जाकर उनको देखना होगा कि वह कर के आ रहे हैं मतलब यह जो लेवर्स काम कर रहे हैं यह और बाकी जो बच्च जल रहा है अक्सर असा होता है कि इस उमर में एक चीज लेने गए तो दुसरा भूल के आ गए यह अची तरह से ट्रेनिंग नहीं होता है तो बार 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 निकलना दोड़ना भागना होते रहता है तो कोई कार्पेट लेके जा रहा है को पानी वोतल भर के लिए दोस्तों करें एक सब्सक्ना करते हैं और सब्सक्राइब करान दोस्तों के साथ अलग ही एक मजा है और यह जो मेमोरी है लाइफटम रहे जाती है इसी से लाइफ सब्सक्राइब बनता है से स्कूड Day के साइब किया हुआ काम अक्सर कॉलेज में क्या धाय कि ज्यादा तर चुड जाता है और कॉलेज में आज फिर ने दोसरा काम में जब पूंच जाते हैं और धीर धीरे विदाय का वक्त भी आजाता है यह दो बच्ची हैं हमारे असमिने और प्रिंसिप या आप इसकुडी लेकर देखिए चली जा रही है सही सलामत कहीं कुछ ना हो बस यही दूआ है इधर काम चल रहा है सिलिंग का इन दिनों बहुत दूप बहुत गर्मी हो रही है और चोटे जो बच्चे हैं उनको बहुत ज्यादा परेशानी होते तो भूक लग रही थी दोस्तों तो टिफिन का इंदिजाम हमने किया किचन पे गए तो हमारे अनिर्बान ने मुझे एसिस्ट किया चना बगरे मैंने कुछ लाया था तो इसको भूंच के फिर नमक बगरा डालके मैंने एक हलका सा रेसेपी तैयर किया उसके बाद पुलक और बुला ले और हमने चारों ने मिलके ये खाया फिर दोस्तों मैं एक बार फिर उपर देख किया ना होगा मुझे की वो बच्चिया कर क्या रही हैं काम का प्रागरेस कितना हुआ बीच बीच में जाकि अगर जख जो ना दे तो देर कर दो देखा कि यह खाने पीने का समान मैं भी उनके बीच बैठ गया और कुछ मस्तिया की सबको मैंने इकोले डिस्टिबुट कर दिया क्यूंकि अगर ये किसे बच्चे के हाथ में पड़ गया तो उसको ज्यादा मिलेगा बाकी को कुछ नहीं मिलेगा ये मुझे पता है इसलिए मैंने खुद ही इसलिए इसी बीच जो थोड़े दूर से आये थे और जिनका जरूरी काम था जल्दी जाना था Z वह जले जारहे हैं और जो अभी रूख सकते हैं जो सामने के वह भी काम पे लगे हैं इनको शायद काम करते करते शाम हो हो जाए तभी मैं देखता हूं कि डांस स्कूल के लिए बच्चे आ रहे हैं आज उनका डांस का प्रक्टिस है तो यह बहुत गर्मी थी यह जो कामिला लोग काम कर रहे थे तो मैंने उनिर्बन को बोला कि कुछ नीबू लाके नीबू का सर्बत बना कर सभी को पिलाएं तो वोower कीचेन में आकर बनाने लगा हम सभी ने पिया फिर मैंने सोचा कि एक बार फिर जाके देख लोग यह बच्चे कर रहे हुआ कर्या है तो ओपर आके मने देखता हूं कि छोटे जो बच्चे ंर डांस प्रक्टिस के लिए ने लिए लेकिन लगबग छेजाद बच्चे ही बाकी हैं बाकी सब गर कसाय चले गए तो यह मनलगाखर काम कर रहे हैं इनका जो बैक डेकरेशन होगा गया नमकाले मिलका होगा फ्रेशिस दिखा होगा वो पेपर पर लिखे कटिंग कर रहे हैं इतने में प्रिंजिपिया और यसमिन क कुछ लाये तो कोई कुछ टिफिन लाया था कुछी ने लाया मिलबाट कर खाये लेकिन इस उमर में भोग तो बहुत ज्यादा लगती है तो किचन में जाकर बॉल बगरे भी ले आए मैं देखता हूँ पराठा लेकर आए पराठा सबजी चटनी अचार यह सभी दोस्त मिल प्रॉट कर नहीं मिलने वाले है तो इसमें एक अलक सा मतलब कलेक्टिबली काम करने का टीम में काम करने का दोस्तों के साथ रहने का मजा ही कुछ अलग है मिल बाठकर खाना दूसरी के भाग से लेकर खाना दोस्तों में यह आम्न है यह हम भी हमारे जमाने में करते थे, अभी के बच्चे भी करते हैं, यह बदलने वाला नहीं है वो कहते हैं ना, हर दोस्का मीना होता है, यह मतलब दोस्तों के बीच में ही है तो मैं भी वहाँ था, मैंने भी कुछ चका, पराठा सब्जी और फिर बच्चे में कुछ काम अभी भी बाकी है मैंने उनको कहा कि जल्दे जल्दे करो क्योंकि अभी शाम होने वाला है तुमारे घर से फोन आएंगे बच्चिया नहीं पहुंची है फिर इतना कहके मैं फिर नीचे चला आया देखने के लिए नीचे वाले क्या कर रहे है मुझे आपिश में भी थोड़ा काम है यह डांस स्कूल के जो पैरेंस है वो भी बैठे हैं यहाँ फिर जाकर देखता हूं कि सिलिंग का काम हो ही रहा है तो यह मेंटेनिंस बहुत बड़ी चीज है मैंनेजमेंट करना इधर भी देखना उधर भी देखना करना तो पड़ता ही है कहीं कोई एसिस्टिंस हो कोई इंस्ट्रक्शन देना हो तो मैं देखता हूं कि सभी काम समेट कर अभी यह जो बच्चे हैं कुछ जो बच्चे थे साथ आठ दस तो यह लोग अभी निकल रहे हैं यह बड़े बच्चों में समझ छोटे से भी थोड़ा जादा होता है इसलिए यह अच्छी तरह से टीचर से गूल मिल सकते हैं खैर जो भी हो कल का फ्रेशस पे आपको वेलकम रहेगा बाई बाई